Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhu कि हमें पता है हमापस कितनी सारी चीज़े हैं मतलब के हमारे पास बहुत बेश्मार नेमते हैं अल्ला की दी हुई हम अगर सोचने बैठे ना तो हम शायद अपनी जिंदेगी खतम कर देंगे हमें इतना कुछ मिला है जैसे कि सबसे पहली तो हम अपने आपको ले लेते हैं हमारी आखें हमारी नाक, हमारे होट, हमारी जबान, हमारे हाथ, हमारा दिमाग, हमारे पाउं हर चीज अल्ला पाक की निमत है मसाले लाल मिर्च पतनी ये सारे अल्ला के पैदा किये हो ंगर ये अल्ला के पैदा किये में होगा इसे नहीं होते और उम्हाろğ धो हम एक चीज़े के बहुते नहीं हुते हमें सर medic हम हिल जाएंगे कि हमारे पर इतना कुछ है अगर हम दुनिया में ये चीजे लेने जाएं अगर हमारी आँख खराब हो जाती है अगर हम ये आँख कही दुनिया से परचेस करें कि हमें वापस इसी तरह की मिलेगी हमारी आवास चली जाती है कि हमें दुबारा इसी तरह की आवाज मिलेगी कोई भी हमारे अंदर मसला हो जाएता अल्ला ना करें तो हमें दुबारा वापष सेम ऐसा कुछ भी नहीं मिलेगा तो हमें चाहिए कि हम सुबह शाम रात को अधी रात को सोते टाइम उठते टाइम अल्ला का शुकर अदा करते रहें क्योंकि दुनिया में दुनिया वालों ने ये चीज़ें हमें नहीं दियें ये चीज़ें हमें जो हमारे पास हैं यहां तक कि हमारे अगर हम कोई चीज कमा रहें मैनत मुशक्कत करके पैसे भी कमारे तो वो भी अल्ला की जात है हमें देने वाली तो हमें अपने दिमाग और दिल में सचे दिल से ये चीज़ बिठा लेनी है और हमें अल्ला का सुबा शाम कसरत से जिकर करना है और शुकर अदा करना है अल्ला पाक फर्माते हैं कि जो मेरा बंदा शुकर अदा करता है उसको अल्ला पाक और ज्यादा नवासते हैं सोचें कि अभी इतनी बेशुमार नेमत हैं हम सुबा शाम जिकर करेंगे तो फिर तो हम क्या कुछ नहीं बन जाएंगे और अल्ला पाक का शुकर अदा करने से हमारे दिमागों से दुनियावी सारी चीज़े चली जाएंगे और हम अल्ला के जिकर में मश्गूल हो जाएंगे और दिमाग में भी हमें सुकून मिलेगा और दिल में भी बहुत सुकून मिलेगा तो हमें चाहिए सुबा शाम अल्लापाक का शुकर अदा करें लगी नहीं मतों का लाफिस